नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज राजकीय इंटर कॉलेज GIC प्रवक्ता सामान्य अध्ययन प्रैक्टिस सेट 11 में 40 प्रश्न है इसमें GS के, जिसके एग्जाम की डेट है 19 सितंबर 2021 को। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हैं, प्रैक्टिस सेट 10 तक, तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है GIC सामान्य अध्ययन प्रवक्ता के नाम से, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है इसमें, सारनाथ की भूमि स्पर्श मुद्रा वाली प्रतिमा कालांकित है, किस काल से संबंधित है ये कालांकित है ये पूछ रहा है इसमें, कुषाण काल से, गुप्त काल से, वर्धन काल से या राजपूत काल से। तो सारनाथ की भूमि स्पर्श मुद्रा वाली प्रतिमा पूछ रहा है, तो ये है गुप्त काल से। इसका आंसर होगा ए बी, गुप्त काल से। क्वेश्चन नंबर 2 है, निम्नांकित में से किस गुप्त राजा का एक अन्य नाम देवगुप्त था? यानी गुप्त राजा में से कौन था जिसका एक अन्य नाम या देवगुप्त के नाम से जाना जाता था? ऑप्शन दिया है समुद्रगुप्त, गुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, कुमार गुप्त या उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, चंद्रगुप्त द्वितीय। तो चंद्रगुप्त द्वितीय को जो है देवगुप्त के नाम से भी जाना जाता था। क्वेश्चन नंबर 3 है, निम्न मुस्लिम बादशाहों में से किस एक ने मूल्य नियंत्रण पद्धति को पहली बार लागू किया? मूल्य नियंत्रण पद्धति को पहली बार लागू किया कौन सा बादशाह था? अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश, मोहम्मद बिन तुगलक या शेरशाह सूरी। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी ने जो है बाजार नियंत्रण पद्धति को पहली बार लागू किया था मुस्लिम बादशाहों में से। क्वेश्चन नंबर 4 है, निम्नलिखित में से किसे भारत का सादी कहा जाता है? अमीर हसन को या अमीर खुसरो को या अबू तालिब कलीम को या चंद्रभान ब्राह्मण को? तो भारत का सादी किसे कहा जाता था? तो ये कहा जाता था अमीर हसन को। इसका आंसर होगा ए, अमीर हसन।
क्वेश्चन नंबर पाँच है, सिपाही विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? सिपाही विद्रोह के समय, तो सिपाही विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल पूछ रहा है कौन था? Lord Canning, Lord Dalhousie, Lord Hardinge या लॉर्ड लिटन। तो इसमें आंसर हो जाएगा ए, लॉर्ड लिटन। देखिए सिपाही विद्रोह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सिपाही विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह नहीं दिया है, सिपाही विद्रोह दिया है। क्वेश्चन नंबर छः है, भारत में नारी आंदोलन इनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुआ। किनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुआ था? पद्माबाई रानाडे या एनी बेसेंट या सरोजिनी नायडू या ज्योतिबा फुले। तो नारी आंदोलन किनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुआ था? ज्योतिबा फुले की प्रेरणा से। क्वेश्चन नंबर सात है, 1906 में मिंटो से शिमला में मिले मुसलमानों के शिष्टमंडल ने प्रार्थना की। ये क्या प्रार्थना की थी? मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक वर्ग की या संयुक्त निर्वाचक वर्ग की या हिंदुओं को अधिक प्रतिनिधित्व देने के लिए या मुसलमानों को मनोनयन द्वारा विशेष प्रतिनिधित्व देने के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक वर्ग के लिए। क्वेश्चन नंबर आठ है, अरावली श्रेणियों की अनुमानित आयु है। अरावली श्रेणी की जो पर्वत है जो सबसे प्राचीन मानी जाती है भारत की, भारत के अलावा विश्व में भी सबसे प्राचीन इसी पर्वत को माना गया है। तो इसकी आयु पूछ रहा है कि अनुमानित आयु क्या है? 370 मिलियन वर्ष, 470 मिलियन वर्ष या 570 मिलियन वर्ष या 670 मिलियन वर्ष। इसका आंसर हो जाएगा सी, 570 मिलियन वर्ष। ये जो है अरावली श्रेणी की जो है अनुमानित आयु है। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्न में से कौन सी नदी यमुना नदी से नहीं मिलती है? कौन सी नदी है जो यमुना नदी से नहीं मिलती है? केन, बेतवा, सोन या चंबल। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, सोन नदी जो है यमुना नदी से नहीं मिलती है। क्वेश्चन नंबर दस है, सामाजिक वानिकी में प्रयुक्त बहुउद्देशीय वृक्ष का एक उदाहरण है। बहुउद्देशीय वृक्ष का एक उदाहरण है, दिया है शीशम, ढाक, यूकेलिप्टस या खेजरी। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, खेजरी। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, बहुउद्देशीय वृक्ष पूछा है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इलायची के उत्पादन के लिए पहचान नहीं रखता है? इसमें पूछा है नहीं रखता है, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु या उड़ीसा। इसका आंसर हो जाएगा डी, ग्यारह का डी होगा उड़ीसा। उड़ीसा से जो है इलायची उत्पादन नहीं किया जाता। इसके अलावा केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु से जो इलायची का जो है उत्पादन किया जाता है। नीलगिरी पहाड़ियाँ तीनों को टच करती है और नीलगिरी पहाड़ियों पर ही इलायची की खेती या उत्पादन होता है।
क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा एक उड़ीसा तट पर अवस्थित है? कौन सा एक जो है उड़ीसा तट पर अवस्थित है? दिया है हल्दिया, मुंबई, पारादीप या विशाखापट्टनम। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, पारादीप। यानी उड़ीसा के तट पर कौन सा बंदरगाह स्थित है? पारादीप बंदरगाह। क्वेश्चन नंबर तेरह है, जिम्बाब्वे पहले जाना जाता था, यानी जिम्बाब्वे का प्राचीन नाम पूछ रहा है, दक्षिणी रोडेशिया या गोल्ड कोस्ट या गोदावरी नदी के तट पर या बेल्जियम कांगो। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दक्षिणी रोडेशिया। यानी जिम्बाब्वे को पहले किस नाम से जाना जाता था? दक्षिणी रोडेशिया के नाम से। क्वेश्चन नंबर चौदह है, संसार का सबसे बड़ा द्वीप है। तो संसार का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ग्रीनलैंड है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में से विश्व में सब्जियों का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? चीन, यूएसए, भारत या ब्राजील? तो सबसे ज़्यादा सब्जियों का उत्पादन करने वाला देश है चीन, पहले नंबर पर। अगर दूसरा नंबर पर पूछता है तो भारत हो जाएगा, लेकिन यहाँ पहला पूछा है तो चीन होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से कौन सी मुद्रा या मुद्राएं कृत्रिम समझी जाती है? एडीआर, जीडीआर, एसडीआर या एडीआर और एसडीआर दोनों। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, एसडीआर। सोलह का आंसर होगा सी, एसडीआर। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, काली मुद्रा क्या है? यह एक अवैध मुद्रा है, यह एक जाली मुद्रा है, यह गंदी या खराब मुद्रा है, यह अवैध आय जिस पर आय कर नहीं लगता, ये मुद्रा है। तो इसका आंसर हो जाएगा काली मुद्रा क्या है, जिसको ब्लैक मनी कहा जाता है, तो वह है अवैध आय जिस पर आय कर नहीं दिया गया है, उसी को जो है काली मुद्रा या ब्लैक मनी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, बहत कहाँ की मुद्रा है? बहत कहाँ की मुद्रा है? तुर्की, थाईलैंड, ईरान या वियतनाम का। तो बहत जो है थाईलैंड की मुद्रा का नाम है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, भारत में विदेशी विनिमय संचय का रख रखाव किसके द्वारा किया जाता है? भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा, भारतीय स्टेट बैंक द्वारा या वित्त मंत्रालय द्वारा या भारत सरकार द्वारा या भारतीय आयात निर्यात बैंक द्वारा। तो ये किया जाता है विदेशी विनिमय संचय का रख रखाव भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा। उन्नीस का ए सही है। क्वेश्चन नंबर बीस है, रेपो रेट विचारणीय होता है मौद्रिक नीति के अंतर्गत या श्रम नीति के अंतर्गत या राजकोषीय नीति के अंतर्गत या जनसंख्या नीति के अंतर्गत। तो रेपो रेट विचारणीय होता है मौद्रिक नीति के अंतर्गत। बीस का इसका आंसर होगा ए। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, जल में वायु का बुलबुला किसकी भांति व्यवहार करेगा? जल में वायु का बुलबुला किसकी भांति व्यवहार करेगा? वह है, दिया है उत्तल दर्पण, उत्तल लेंस, अवतल दर्पण, अवतल लेंस। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, अवतल लेंस की भांति व्यवहार करता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, डायनेमो परिवर्तित करता है। तो क्या परिवर्तित करता है? उच्च वोल्टेज को निम्न वोल्टेज में या विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में या निम्न वोल्टेज को उच्च वोल्टेज में। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में।
क्वेश्चन नंबर तेईस है, संगणक साक्षरता दिवस मनाया जाता है। तो संगणक जो है, संगणक साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? 16 अगस्त, 2 दिसंबर, 5 जून या 24 अक्टूबर। संगणक मतलब इसका हिंदी में नाम दिया है, इसका इंग्लिश नाम होगा कंप्यूटर। तो ऐसे पूछ सकता है कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 2 दिसंबर को। बी आंसर सही होगा तेईस का। क्वेश्चन नंबर 24 है, रेडियो एक्टिविटी मापी जाती है। तो रेडियो एक्टिविटी मापी जाती है किससे? हाइग्रोमीटर से, गाइगर काउंटर से या सिस्मोमीटर से या मीटर से। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, गाइगर काउंटर से। क्वेश्चन नंबर 25 है, जब इनो लवण को जल में डाला जाता है तो बुलबुले बनते हैं, इसका कारण क्या है? दिया है यहाँ पर O2 गैस है या CO2 है या CO है या H2 है, ये H2 है। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा CO2 गैस निकलती है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड। क्वेश्चन नंबर 26 है, फोटोग्राफी में स्थिर होने के रूप में प्रयुक्त होने वाला रासायनिक पदार्थ है। सोडियम थायोसल्फेट, बोरेक्स या सोडियम टेट्राथायोनेट या अमोनियम मोलीबर्डेट, मोलीबडेट है। तो इसमें फोटोग्राफी में जो है प्रयोग किया जाता है रासायनिक कौन सा है? तो सोडियम थायोसल्फेट है। 26 का आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 27 है, अस्थियों के अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर किया जाता है? दिया है ऑस्टियोलॉजी, ओरोलॉजी, सेरोलॉजी या जियोलॉजी। तो अस्थियों का अध्ययन, अस्थि मतलब हड्डियों का अध्ययन, तो ये होता है ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 28 है, मानव शरीर में विटामिन ए संचित रहता है किसमें? यकृत में, अमाशय में, तिल्ली में या उदर में। तो मानव शरीर में विटामिन ए संचित रहता है किसमें? यकृत में रहता है। इसका आंसर होगा ए। क्वेश्चन नंबर 29 है, संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? नगरपालिका से, पंचायती राज से, केंद्र राज्य संबंध से या भ्रष्टाचार निवारण से। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, पंचायती राज से। क्वेश्चन नंबर 30 है, भारतीय संविधान में समानता का अधिकार 5 अनुच्छेदों द्वारा स्वीकृत है। कौन सा अनुच्छेद है? 1317, 1418, 1519 या 1620। इसमें आंसर हो जाएगा बी, समानता का अधिकार जो है अनुच्छेद 14 से 18 तक है। क्वेश्चन नंबर 31 है, भारत के उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने संबंधी प्रस्ताव प्रस्तावित किया जा सकता है केवल लोकसभा में या संसद के किसी भी सदन में या संसद की संयुक्त बैठक में या केवल राज्यसभा में। इसका आंसर हो जाएगा डी, केवल राज्यसभा में। यानी उपराष्ट्रपति को अगर पद से हटाना है तो इसके लिए प्रस्ताव केवल राज्यसभा में ही लाया जा सकता है। अगर यहीं पर राष्ट्रपति देता तो संसद के किसी भी सदन में लाया जा सकता है, लोकसभा हो चाहे राज्यसभा। लेकिन उपराष्ट्रपति दिया तो केवल राज्यसभा में ही इनको हटाने का प्रस्ताव लाया जा सकता है।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, देश के किसी भी न्यायालय में चल रहे वाद को अन्यत्र भेजने का अधिकार किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है या सर्वोच्च न्यायालय के या उच्च न्यायालय या इनमें से कोई नहीं? तो ये अधिकार है सर्वोच्च न्यायालय को या सुप्रीम कोर्ट को। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, निम्न में से किसकी नियुक्ति राज्यपाल नहीं करता है? किसकी नियुक्ति राज्यपाल नहीं करता है? दिया है मुख्यमंत्री, सदस्य राज्य लोक सेवा आयोग या उच्च न्यायालय के न्यायाधीश या महान्यायवादी। तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, राज्यपाल नहीं करता है। तो ये वाला सी वाला आंसर सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्याग पत्र संबोधित करता है, यानी अपना त्याग पत्र किसको संबोधित करके सौंपता है? एक उच्च न्यायालय का जो न्यायाधीश है, राष्ट्रपति, भारत के मुख्य न्यायाधीश या उस राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या राज्य के राज्यपाल को। इसमें आंसर हो जाएगा ए, राष्ट्रपति को सौंपता है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने भारतीय मूल की किस महिला को श्रम और श्रमिकों के लिए घरेलू सहायक परिषद में विशेष सहायक नामित किया है? कोमल अग्रवाल को, अंकिता गुप्ता को या प्रोनीता गुप्ता को या सोनाली सोनिका सिंह को। इसमें आंसर हो जाएगा सी, प्रोनीता गुप्ता को। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष यानी यूएनसीडीएफ का कार्यकारी सचिव निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? कोमल त्यागी, संजना राज या प्रीति सिन्हा या प्रीति शास्त्री। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, प्रीति सिन्हा को। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, इटली के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इटली के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया ये पूछ रहा है। दिया है ऑप्शन जिएसेपे कांटो, मारियो दाग्री या योशिहिदे सुगा या महेंद्र राजपक्षे। इसमें आंसर हो जाएगा बी, मारियो दाग्री को इटली के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, दिया इसमें पचास विद्यार्थियों के कक्षा में छत्तीस विद्यार्थी गणित में और अट्ठाईस विद्यार्थी विज्ञान पढ़ते हैं। गणित और अट्ठाईस जो है जीव विज्ञान पढ़ते हैं। गणित तथा जीव विज्ञान दोनों पढ़ने वाले विद्यार्थियों की संख्या कितनी होगी? तो छत्तीस आपका गणित पढ़ते हैं प्लस अट्ठाईस जीव विज्ञान पढ़ते हैं, माइनस इसमें से कर देंगे पचास, आपका आंसर हो जाएगा चौदह। बी वाला आंसर होगा इसमें चौदह। दोनों पढ़ने वाले विद्यार्थियों की संख्या कितनी है? चौदह है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, यदि व्यक्ति टाइगर को Q D G F S लिखता है, इसी तरीके से मंकी को कैसे लिखेगा? तो यहाँ पर जो आप तीर बनाकर निकाल सकते हैं इसको, कौन से किसके बाद आ रहा है वर्ड, उस हिसाब से मंकी वाला भी लिखेंगे तो इसका आंसर आपका आएगा X D G M N L, C वाला आंसर होगा, उनतालीस का सी होगा।
क्वेश्चन नंबर चालीस है, एक नर्सिंग होम के लिए आवश्यक होता है, क्या आवश्यक होता है? नर्स, एक नर्सिंग होम के लिए आवश्यक होता है क्या? नर्स, एम्बुलेंस, डॉक्टर या दवा। तो एक नर्सिंग होम के लिए मेन चीज़ जो आवश्यकता होती है वह डॉक्टर की होती है। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।